जब आप कहते हो तब तो यह सामप्रदाहिक नहीं होता और मोदी जी करते हैं तब आपको यह सामप्रदाहिक लगता है मित्रों जो दोहरा मापदंड है कॉंग्रेस का वो देश की जंता अब समझ गई है मित्रों जब C.A. कानून लेकर आए देश में इन लोगों ने एक ब्रामक प्रचार किया देश की जंता को और विशेश कर माइनोरिटी को गुम्रा करने का काम किया और देश में दंगे फेलाने का काम किया मैं आज इसे इत्यासिक मैदान पर कहने आया हूँ पहले तीन-चार दिन जो दंगे हुए इसका पूरा जिम्मेदारी और दोस्त एक कॉंग्रेस मम्ता एंड कंपनी का है कॉंग्रेस पार्टी ने देश में दंगे कराए हूँ मित्रो इसलिए भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरदाओं ने तै किया है हम घर घर जाएंगे सचाई बताएंगे और देश की जन्ता को सीए के समर्थन में लाम बंद करकर मोदी जी के हाथ हम मजबूत करेंगे मित्रो यह जो कॉंग्रेस पार्टी है यह जो लालू प्रसाद यादव है यह जो केजरी वालती है और यह ममता दिदी है ऐसा नहीं है कि सिर्फ सी एका विरोध करें मोदी जी ने आपके आशिर्वाद से 303 सिटे मिली फिर से प्रदान मंत्री बने पहले ही सत्र में पाच अगस को धारा 370 और 35 को उखाड कर फेक देने का काम किया मैं आज वैसाली की जन्ता को पूछने आया हूँ आप चाहते हैं या नहीं चाहते हैं कि कस्मीर भारत माता का अभी नंग बने बताइए मुझे चाहते हैं या नहीं चाहते हैं मोदी जी ने 370 और 35 से अटा कर कस्मीर को हमेशा के लिए बारत के साथ जोड़ा और कस्मीर में हमारा तिरंगा सान के साथ आस्मान को चूरा है वो मोदी जी के कारण चूरा है इसका भी इनों ने विरोध किया मित्रो राम जन्म भुवी अयोध्या में जहां मरियादा पुर्सोत्तम प्रभु स्री राम का जन्म हुआ था आप मुझे बताइए वहां मंदिर बनना चाहिए और नहीं बनना चाहिए सुनाई नहीं पड़ता है भई जड़ा जोर से बोलिये अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए और नहीं बनना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी लालु प्रसाद ममता केजरिवाल सब राम मंदिर में आड़े आये थे मगर मोदी जी ने भारत सरकार के इनिसिटिव से केस एक दम स्पीड से चला और पांच जजों ने इत्ताई कर दिया कि वो ही इस्तान पर प्रभूश्री राम का मंदिर बनेगा और मित्रो मैं आपको बताना चाहता हूं कि चार महिने के अंदर आस्मान को छुने वाला राम लल्ला का मंदिर वो ही अयॉद्य की भुमी पर आस्मान को छुने वाला मंदिर बनाने की सुरुउत हम करने जा रहें। यह इसका भी विरोध करें मित्रवा आप मुझे बताइए पाकिस्तान से जो अतंकवाधी आते हैं हमारे जवानों के सर काटकर ले जाते थे उनको सबक सिखाना चाहिए और नहीं सिखाना चाहिए उनको ठोकना चाहिए नहीं ठोकना चाहिए पूरी पर हमला किया पुलवामा पर हमला किया सून्या जी आपकी और मनमौनि सिंग की सरकार्थ नहीं थे मौनी बाबा चुप बेठेरे एच से कुछ नहीं करते थे मोदी जी के समय हमला किया मोदी जी जी ने दस ही दिन में एर स्ट्राइक और सर्जीकल स्ट्राइक करकर पाकिСТान के घर में खुसकर आठांकवादियों को सबक शिखाने का काम किया ओक मित्रों मोदी जी ने ठीक किया या नहीं किया जोर से भोले ठीक किया या नहीं किया इसका भी एक Congres and Company लालू प्रसाद यादवेंड कंपणी विरोध करी है वो कह रहे है सबूत कहा है और इम्रान खान भी कह रहे है सबूत कहा है ये सारे मुद्धों पर लालू प्रसाद, Congress, ममता, केजरीवाल उनकी भासा और पाकिस्तान के प्रधान मंत्री की भासा एक ही दिखाई पड़ती है बिहार वालों मुझे तो मालूम ही नहीं पड़ता ये सब के बीच में रिस्ता क्या है रिस्ता क्या है देश के हित की कोई भी बात करो इसका विरोध करते हैं मित्रो अभी अभी जेन्यू में तीन साल पहले नारे लगे भारत तेरे टुकडे होंगे एक हजार इनको सजा करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए बोलिए जोर से बोलिए करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए माताओ वेनो भाईयो मोदीची ने उनको जैल में डाला आज केजरिवाल उन पर केश चलाने की अनुसंसा नहीं देते, मगर मैं बता देता हूँ आप सभी को, मम्ता दिदी, केजरिवाल, लालु प्रसाद, राहूल बाबा, कॉमिनेश, कान खोल कर सुन लो, यह नरेंद्रमोधी सरकार है, भारत की भुमी पर, भारत विरोधी नारा जो लगाएगा, भारत माता के टुकड़े करने की बात करेगा, उसकी जगे, जैल की सलाखों के पिछे होगी, कहीं और हो नहीं सकते, मित्रों, आज मैं इतना ही कहना आए हूं, मित्रों, कि आप सब लोग, पूरे बिहार में, गर-गर जाकर, CAA के समर्थन में, नागरिक्ता संसोधन कानून के समर्थन में लाम बंधोई है, अपने भाई-बेहन, हिंदू, सीक, बहुत, जैन, पारसी, जो अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से, बंगलादेश से आए हैं, उनको उनके अधिकार देने के लिए लाम बंधोई है, लोगों के पास है, सब लोग निकाले जरा, हाथ उपर करो, है ना सब के पास, है ना, मोदी जी का समर्धन करना चाहते हैं ना, तो मैं एक नंबर बोलता हूँ, डायल करोगे, पक्का करोगे, तो मैं एक नंबर बोलता हूँ, डायल मोड पर ले लिजे मोबाईल को, डायल म और पर ले लिए आंकड़े निकाल दीजिए मैं जोर से नंबर बोलता हूं आठ आठ चे चे दो आठ आठ चे चे दो अब डायल कर दीजिए कि कि इतने लोगों ने करा हाथ उपर करिये मैं बिहार की जंता को भी कहना चाहता हूं इस नंबर को डायल करकर मोदी जी का आप समर्थन करिए मित्रो कुछ लोग अप्पा फेलाना चाहते हैं कि बिहार के अंदर अगला चुनाव कैसे होगा मैं आज सारी अपवाव का निरसन करने आया हूं बिहार के अंदर अगला चुनाव निती सी के नेत्रुतों में एंडी ये लड़ेगा भाजपा और जदयू दोनों एक साथ लडने वाले ये जो लालू प्रसाद यादव को जैल में रहकर स्वपना आते हैं भीर से मुख्यमंत्री बनने के उनको मैं कहना चाहता हूं कि बाजपा जदयू का गटबंदन अतूट है इसमें कोई सेंद मार या पने ही कर पाओ लालू प्रसाद जी आपका साचंधा आपका साचंधा तीन प्रतिसत की दर से विहार विकास कर रहा था इतने सालों से 2005-2020 तक 11 प्रतिसत की दर से विकास किया है प्रतिव्यक्तियाए पॉइंट बारा प्रतिसती आज चार प्रतिसत हो गई है कुरुशी विकास्तर 21 प्रतिसत तक पहुचा है बीजली सत प्रतिसत घरों में पहुची है और सड़क 93 प्रतिसत गाउं में पहुची है